इस वीडियो के तहत मैं आपको बताऊंगा कि आखिर वार्षिक परीक्षाओं का आयोजन कैसे होगा, प्रश्न पत्र की संरचना क्या होगी, कितने उत्तीर्णांक होंगे, अगली क्लास में जाने के लिए विद्यार्थियों के लिए क्या-क्या प्रावधान है, सप्लीमेंट्री के लिए क्या-क्या प्रावधान है, किस तरह से SWAYAM पोर्टल पर उपलब्ध मूक कोर्सेज करके एवं क्रेडिट अर्जित करके विश्वविद्यालय की परीक्षा परिणाम में उन अंकों को जोड़ा जा सकता है। साथियों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि उच्च शिक्षा विभाग में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने के साथ ही मध्य प्रदेश सबसे पहला राज्य हो गया है जहां पर कि यह नीति लागू हुई है। अभी हाल ही में राज्यपाल महोदय द्वारा अनुमोदित उच्च शिक्षा विभाग ने दो अध्यादेश जारी किए हैं, अध्यादेश 14 ए एवं अध्यादेश 14 बी। अध्यादेश 14 ए सेमेस्टर पद्धति के लिए है और अध्यादेश 14 बी वार्षिक पद्धति के लिए है। जैसी राष्ट्रीय शिक्षा नीति मध्य प्रदेश में लागू हुई, वैसे ही विभिन्न प्रशिक्षण कार्यक्रम भी आयोजित हुए हैं। उच्च शिक्षा विभाग मध्य प्रदेश शासन के द्वारा भी प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं और विभिन्न महाविद्यालय और विश्वविद्यालयों ने भी वर्कशॉप के माध्यम से प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किए हैं। मैं स्वयं कई राष्ट्रीय स्तर के सेमिनार, वेबिनार, वर्कशॉप एवं एफडीपी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर मैं व्याख्यान दे चुका हूं। तो उन सभी व्याख्यानों का जो अनुभव है और जो Ordinance 14B जो कि वार्षिक पद्धति के लिए है, इसमें जो कुछ दिया गया है मैंने अपने इस वीडियो में उसको समग्र रूप से वर्णन करने की कोशिश की है और ये कोशिश की है कि किसी भी विद्यार्थी और एवं किसी भी शिक्षक के मन में किसी प्रकार का कोई संशय ना रह जाए। तो साथियों, मैं हूं DrKunjBihari और मैं अपने YouTube चैनल edintellect में आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा है मेरा ये वीडियो सभी को पसंद आएगा। यदि पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी एवं शिक्षक लाभान्वित हो सकें और मेरे चैनल edintellect को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि ऐसे ही उपयोगी वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो आइए चलते हैं आज के इस वीडियो की ओर। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत InternalEvaluation या कहना चाहिए आंतरिक मूल्यांकन किस तरह से किया जाएगा। आंतरिक मूल्यांकन के 30 अंक दिए गए हैं। आंतरिक मूल्यांकन के तहत हम तीन बातों पर चर्चा करेंगे कि एक तो CCE, दूसरा प्रोजेक्ट, इंटर्नशिप, अप्रेंटिसशिप और तीसरा हम चर्चा करेंगे प्रैक्टिकल की। सबसे पहले हम CCE की बात करते हैं, कंटिन्यूअस एवेल्युएशन की। यदि किसी प्रश्न पत्र हेतु 100 अंक आवंटित हैं तो आंतरिक मूल्यांकन 30 अंकों का होगा। इसके लिए 10-10 अंकों के 4 टेस्ट आयोजित किए जाएंगे और बेस्ट ऑफ 3 के नीति के तहत 3 टेस्ट के जो अंक होंगे, प्राप्तांक होंगे, वो परीक्षा परिणाम में जोड़े जाएंगे। इन 4 टेस्ट में 3 टेस्ट तो लिखित होंगे तथा चौथा टेस्ट जो होगा वो असाइनमेंट या क्विज पर आधारित होगा। विद्यार्थियों को 4 में से कम से कम 3 टेस्ट में शामिल होना आवश्यक है। यदि 3 से कम में शामिल होता है तो उसको एब्सेंट मार्क किया जाएगा। आधार पाठ्यक्रम में आंतरिक मूल्यांकन नहीं होगा क्योंकि 100 अंकों का पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पर होगा और उनके उत्तरों का अंकन ओएमआर सीट पर किया जाएगा। अब बात करते हैं evaluation of project, apprenticeship and internship. इसका एवेल्युएशन कैसे होगा? प्रोजेक्ट अप्रेंटिसशिप या इंटर्नशिप को शिक्षक के मार्गदर्शन में करना होगा। विद्यार्थी को एक टॉपिक दिया जाएगा, टॉपिक के तहत पहले तीन साल इनमें से कोई एक चुनना है और उस पर काम करना है टॉपिक के तहत। प्रोजेक्ट इंटर्नशिप या इंटर्नशिप की लिखित रिपोर्ट मार्गदर्शक के पास में जमा होगी। मार्गदर्शक मतलब जो शिक्षक है उसके पास जमा होगी। इसका मूल्यांकन होगा, जो लिखित रिपोर्ट विद्यार्थी जमा करेंगे वो 25 अंकों की होगी फील्ड वर्क का जो मूल्यांकन है, जो काम किया है विद्यार्थी ने, उसका वाइवा के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा, जिसमें इंटरनल के साथ साथ में एक एक्सटर्नल परीक्षक भी होगा।
और पचहत्तर अंक का।
यहाँ पर बता देना चाहते हैं कि उत्तीर्ण होने के लिए कम से कम 35% अंक अर्जित करना आवश्यक होगा। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल की। यदि किसी विषय प्रश्न पत्र में प्रैक्टिकल है या प्रैक्टिकल हेतु क्रेडिट पॉइंट आवंटित किए गए हैं तो इसका मूल्यांकन 100 अंकों में से होगा। लेकिन परिस्थिति यदि ऐसी है कि क्रेडिट की प्रैक्टिकल यदि दो क्रेडिट पॉइंट का होगा तो 100 अंकों का मूल्यांकन होगा। और यदि प्रैक्टिकल यदि चार क्रेडिट पॉइंट का होगा तो उसका मूल्यांकन 50 अंक का होगा, क्योंकि प्रैक्टिकल में 50 अंकों का आंतरिक मूल्यांकन भी किया जाएगा। हम यहाँ पर मान करके चल रहे हैं कि प्रैक्टिकल एग्जाम 100 अंकों का है तो लिखित परीक्षा जो होगी वो 60 अंकों की होगी, जिसमें प्रैक्टिकल्स पर आधारित क्वेश्चंस दिए जाएंगे और विद्यार्थियों को उत्तर पुस्तिका में लिखने होंगे। मौखिक परीक्षा 20 अंकों की होगी और प्रैक्टिकल फाइल जो लिखे, लिखेंगे विद्यार्थी वो 20 अंकों की। इस यदि प्रैक्टिकल के अंक 50 हैं तो उसी प्रकार से हम आधा कर दें कि लिखित परीक्षा उनकी 30 की होगी, मौखिक परीक्षा 10 की होगी और प्रैक्टिकल फाइल 10 अंकों की होगी, तो टोटल हो जाएगा उनका 50 हो जाएगा। RashtriyShikshaNeeti2020 के तहत एनुअल एग्जामिनेशंस क्या होंगे, प्रश्न पत्र की संरचना क्या होगी, इन सब के बारे में जानना भी अत्यंत आवश्यक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर प्रश्न पत्र की संरचना की। यदि किसी प्रश्न पत्र को आवंटित अंक 100 हैं तो 70 अंकों की वार्षिक लिखित परीक्षा होगी, क्योंकि 30 अंकों का क्या होगा, आंतरिक मूल्यांकन होगा। अधिकतम समय के लिए देखें तो मेजर, माइनर एवं ओपन इलेक्टिव विषय के लिए अधिकतम 3 घंटे का समय दिया जाएगा विद्यार्थी को, और वोकेशनल एवं आधार पाठ्यक्रम के लिए अधिकतम 2 घंटे का समय दिया जाएगा। प्रश्न पत्र की जो आदर्श संरचना है, जैसा कि Ordinance14b में दिया गया है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो अमूमन ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे, वैकल्पिक प्रश्न होंगे, ये 5 प्रश्न होंगे एक एक अंकों के, टोटल अंक कितने हो जाएंगे, 5 हो जाएंगे। लघु उत्तरीय प्रश्न शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, इनमें आंतरिक विकल्प भी उपलब्ध रहेंगे कि पहला क्वेश्चन करो या दूसरा क्वेश्चन करो। ये 5 क्वेश्चन होंगे 5-5 अंकों के और कुल अंक किसके हो जाएंगे, 25 अंक हो जाएंगे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जिसे हम लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस कहेंगे, इनमें भी आंतरिक विकल्प उपलब्ध होगा। ये 4 प्रश्न होंगे और 10-10 अंकों के होंगे और ये 40 अंक के हो गए। इनका टोटल करेंगे, टोटल हो जाएगा 70 अंक हो जाएगा। हम जानते हैं कि आधार पाठ्यक्रम का जो पेपर होगा वो टोटल ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, यानी 100 प्रश्न विकल्पों के साथ आने वाले हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे और इनके उत्तर का मूल्यांकन ओएमआर सीट पर किया जाना है। अब एवेल्युएशन ऑफ ट्यूटोरियल, ट्यूटोरियल के लिए टाइप फोर में एक क्रेडिट पॉइंट दिया गया है, लेकिन इसका पेपर सौ अंकों का होगा। ट्यूटोरियल के लिए भी लिखित परीक्षा होगी, जैसे अन्य लिखित परीक्षाएँ वार्षिक परीक्षा हो रही हैं। प्रश्न पत्र का स्वरूप भी वैसे ही होगा जो कि अभी मैंने पिछले स्लाइड में बताया हुआ है। अब बात करते हैं result and promotion to next class, कि विद्यार्थी का रिजल्ट कैसे बनेगा, कितने में पास होगा और कैसे वो अगली क्लास में प्रवेशित होगा। किसी प्रश्न पत्र में उत्तीर्ण होने के लिए आंतरिक मूल्यांकन, प्रायोगिक परीक्षा एवं वार्षिक परीक्षा को कुल मिलाकर के 35% अंक अर्जित करना आवश्यक है। अभी 33% अंकों में विद्यार्थी उत्तीर्ण होते थे, लेकिन अब उन्हें 35% अंक लाना अनिवार्य होगा, अन्यथा की स्थिति में अनुत्तीर्ण हो जाएंगे। यदि किसी प्रश्न पत्र में ग्रेड ए बी मतलब एब्सेंट, एफ मतलब फेल, अर्थात क्रेडिट पॉइंट जीरो है, जिसे हम कह सकते हैं 35% से कम अंक हैं, तो उसे सप्लीमेंट्री होने के कारण उस प्रश्न पत्र की परीक्षा में पुनः बैठना पड़ेगा। लेकिन पूरक के लिए भी एक शर्त है, और वो शर्त यह है, पूरक के लिए कुल अर्जित क्रेडिट पॉइंट्स 20 से कम ना हो। उस साल किसी एक साल में अधिकतम क्रेडिट पॉइंट 40 हैं, लेकिन पूरक तभी आएगी जब उसके टोटल क्रेडिट पॉइंट जो प्राप्त किए हैं वो 20 से कम ना हो। यदि 20 से कम है और सप्लीमेंट्री आती है तो वो सप्लीमेंट्री नहीं मानी जाएगी, उसे अनुत्तीर्ण माना जाएगा। तो सप्लीमेंट्री तभी मानी जाएगी जब टोटल क्रेडिट पॉइंट उसके कितने प्राप्त हुए हैं, कम से कम 20 प्राप्त हुए हों। किसी भी कक्षा को उत्तीर्ण करने के लिए कुल 40 क्रेडिट पॉइंट्स में से कम से कम 20 क्रेडिट पॉइंट्स यानी जो एजीपीए 5 अर्जित करना होगा, यानी 50%। देखिए 35% में किसी एक विशेष प्रश्न पत्र या विशेष विषय में तो उत्तीर्ण हो जाएंगे 35% में, लेकिन ओवरऑल जो टोटल है वो 50% से कम नहीं होना चाहिए, यानी कम से कम 20 क्रेडिट पॉइंट होना उसके आवश्यक है क्रेडिट पॉइंट के मामले में। अन्यथा की स्थिति में वो क्या हो जाएगा, अनुत्तीर्ण माना जाएगा। अनुत्तीर्ण होने पर उसी कक्षा में द्वारा प्रवेश दिया जा सकेगा विद्यार्थी को, लेकिन ऐसी स्थिति में विद्यार्थी को छात्रवृत्ति की पात्रता नहीं होगी, क्योंकि उस क्लास की छात्रवृत्ति वो पहले ही एक साल पहले ले चुका है। यदि कोई विद्यार्थी किसी कक्षा को बीच में छोड़ना चाहेगा तो छोड़ सकेगा, यानी विद्यार्थी ने मान लिया बीए सेकेंड ईयर में प्रवेश ले लिया, लेकिन किसी कारण से बीए सेकेंड ईयर में वो कहना चाहिए अपनी पढ़ाई जारी नहीं रख पा रहा है, या किसी अन्य कारण से वो ड्रॉप लेना चाहता है तो उसे ड्रॉप दिया जाएगा। तो क्या होगा, ऐसी स्थिति में अगली साल जब वो बीए सेकेंड ईयर क्लास फिर से शुरू होगी तो वहां पर उसे नियमित प्रवेश लेना पड़ेगा। शर्त यह है कि जिस साल उसने ड्रॉप लिया था उस साल भी उसको फीस लगेगी और अगली साल जब रेगुलर एडमिशन लेगा तो उस समय भी उसको प्रवेश शुल्क लगेगा। पाठ्यक्रम की अधिकतम सीमा की हम बात करें तो जो तीन वर्ष का स्नातक पाठ्यक्रम है उसके लिए अधिकतम छह वर्ष में उत्तीर्ण करना आवश्यक है, और जो चार वर्ष का ऑनर्स और शोध पाठ्यक्रम है उसके लिए अधिकतम आठ वर्ष में उत्तीर्ण करना आवश्यक है। एक बात ध्यान देने वाली है कि जो स्वाध्यायी परीक्षार्थी होंगे उनके लिए अधिकतम अवधि की सीमा लागू नहीं होगी। MOOC courses, massive open outsource courses, ये क्या हैं और राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में इनका क्या महत्व है? तो यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ कि विद्यार्थी एक वर्ष में कुल क्रेडिट पॉइंट कितने होते हैं? 40। उन क्रेडिट पॉइंट का 40% अध्ययन SWAYAM पोर्टल पर उपलब्ध मूक कोर्सेज से कर सकता है। ये थोड़ी समझने की जरूरत है। मान लिया कि 40 क्रेडिट पॉइंट हैं और उसका अधिकतम 40% तो लगभग 16 क्रेडिट पॉइंट, 16 क्रेडिट पॉइंट वो SWAYAM पोर्टल पर उपलब्ध मूक कोर्सेज से प्राप्त कर सकता है। इसके लिए विद्यार्थी को स्वयं के पोर्टल पर पंजीकृत होना आवश्यक है। ये कोर्सेज निर्धारित पाठ्यक्रम से संबंधित होना आवश्यक है तथा इन कोर्सेज को विश्वविद्यालय द्वारा अनुमोदित भी होना आवश्यक है। SWAYAM पोर्टल पर बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। इसका मतलब नहीं है कि विद्यार्थी ने कोई भी कोर्स कर लिया वह उसके जो अंक मिले वो अंक यहाँ पर जोड़ दिए जाएंगे, नहीं। इसका मतलब यह है कि आपके पाठ्यक्रम से मिलते जुलते कोर्स ही आपको स्वयं के पोर्टल पर करना है। ऐसे कोर्स विश्वविद्यालय द्वारा लिस्टेड किए जाएंगे, उन्हें अनुमोदित किया जाएगा, उन्हीं कोर्सेज को विद्यार्थियों को करना है। इसके बदले में क्या होगा, जैसे 40% यानी 16 क्रेडिट पॉइंट यदि मूक कोर्सेज से विद्यार्थी लेता है तो 16 क्रेडिट पॉइंट की उसे परीक्षा देने की आवश्यकता यहाँ पर नहीं होगी, क्योंकि यह मूल्यांकन क्या है, SWAYAM पोर्टल के द्वारा किया जाएगा। कैसे, देखिए, इसके लिए विद्यार्थी को संबंधित कोर्स हेतु SWAYAM पोर्टल पर पंजीकृत होकर पाठ्यक्रम की परीक्षा देकर प्रमाण पत्र अर्जित करना होगा। एक प्रक्रिया है। SWAYAM पोर्टल पर अपने आप को पंजीकृत करें। पंजीकृत करने के बाद में जो विश्वविद्यालय द्वारा अनुमोदित पाठ्यक्रम है वो आपके पाठ्यक्रम से मिलता जुलता है, उसको चुनें और उसको करें। वो वीडियो प्रोग्राम्स होते हैं, तो वीडियो के द्वारा हम क्या करें, सीखें। सीखने के बाद में उसकी एक नियत तिथि पर परीक्षा होती है। परीक्षा देने के लिए विद्यार्थियों को जाना पड़ेगा। अमूमन भोपाल या बड़ी सिटी में या जहां पर लोकल चैप्टर होता है स्वयं का, वहां पर ये परीक्षा होती है। परीक्षा देने के बाद में SWAYAM पोर्टल एक सर्टिफिकेट जारी करता है। सर्टिफिकेट में आपका कहना चाहिए कि क्या प्रदर्शन रहा परीक्षा में, वो अंकित होता है और साथ में ये भी अंकित होता है कि ये कितने क्रेडिट पॉइंट के लिए काम करेगा। तो उतने क्रेडिट पॉइंट की परीक्षा आपको यहाँ पर अपने कॉलेज में या विश्वविद्यालय में नहीं देनी होगी। मूक कोर्सेज की सुविधा लेने के लिए विद्यार्थी को कॉलेज अध्ययनशाला के माध्यम से विश्वविद्यालय को आवेदन पत्र भेजना होगा या सूचित करना होगा। इसकी प्रक्रिया आगे नियत की जाएगी, इसमें स्पष्ट निर्देश जारी किए जाएंगे। मूक कोर्सेज के बारे में या SWAYAM पोर्टल के बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, जिसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि किस प्रकार से स्वयं के पोर्टल पर पंजीयन किया जाता है, कैसे कोर्स का चयन किया जाता है। पूरी प्रक्रिया मैं आपको मोबाइल और लैपटॉप के माध्यम से करना सिखाऊंगा। तो इस तरह से मैंने RashtriyShikshaNeeti2020 के तहत संबंधित टॉपिक, संबंधित प्रावधानों के तहत मैंने जानकारी दी है। आशा है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, उपयोगी लगा होगा। यदि उपयोगी लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि अधिक से अधिक विद्यार्थी एवं शिक्षक लाभान्वित हो सकें। हाँ, अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल edintellect को सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए और ये बेल आइकन जो बगल में होता है उसको भी दबाइए ताकि मेरे ऐसे ही उपयोगी वीडियोज का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। ध्यान रखें, आपका स्नेह ही मेरी प्रेरणा है और आप लोगों ने अपना अमूल्य समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, एक बात और, वो ये है, विद्यार्थी यदि चाहें तो ऐसी उपयोगी जानकारी के लिए मेरी वेबसाइट www.ed-intellect.com पर भी विजिट कर सकते हैं, जहां पर शासन की योजनाओं से संबंधित मेरे वीडियो एवं मेरे लेख उपलब्ध हैं। इसी के साथ आप सभी के लिए have a good day.